बच्चों, जो हमारी सेकंड यूनिट है विलयन, उसके हम अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर रहे थे और 16 प्रश्न हम लोग सॉल्व कर चुके थे। आगे के प्रश्नों पर हम आज चर्चा करेंगे। तो देखिए प्रश्न नंबर 17 क्या है। देखिए बच्चों, प्रश्न नंबर 17, 300 केल्विन ताप पर जल का वाष्पदाब 12.3 के पी ए, के पी ए का मतलब है किलो पास्कल, किलो पास्कल में दिया गया है, किलो पास्कल है। इसमें बने अवाष्पशील विलेय के एक मोलल विलयन का वाष्प दाब ज्ञात कीजिए। तो देखिए बच्चों, हमें क्या दिया गया है, हमें 300 केल्विन पर जल का वाष्प दाब बताया गया है और ये कहा गया है कि किसी अवाष्पशील विलेय को जल में घोलने पर जो मोलल विलयन बनता है उस मोलल विलयन का वाष्प दाब ज्ञात करिए। तो देखिए बच्चों, हम लोग कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए मोलल विलयन से क्या मतलब है। मोलल विलयन से मतलब होता है कि एक किलोग्राम जो विलायक है उसमें विलेय का एक मोल घुला हुआ है। क्लियर है? ये मतलब होता है हमारे मोलल विलयन का। अब हम देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे इस प्रश्न को। देखिए, एक मोलल विलयन का तात्पर्य है कि एक किलोग्राम विलायक यानी जल की बात कर रहे हैं, उसमें विलेय का एक मोल क्या है, उपस्थित है और हमें उसका वाष्प दाब दिया हुआ है जल का। देखिए जल का वाष्प दाब दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 12.3 किलो पास्कल में दिया हुआ है, जिसे हम पी वन नोट से दर्शाते हैं। किससे दर्शाते हैं? पी वन नोट से। अब हम क्या करेंगे, देखिए बच्चों, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जल के मोलों की संख्या ज्ञात करेंगे। क्लियर है? देखिए जल के मोल कैसे निकालेंगे, जल के मोलों की संख्या हमें निकालनी है तो ग्राम में मात्रा, जो जल की ग्राम में मात्रा है उसमें अणुभार का हम लोग भाग दे देंगे। तो जल की जो ग्राम में मात्रा है वो कितनी है, एक किलोग्राम, जिसे हम बोल सकते हैं हजार ग्राम। तो हजार ग्राम में हम इसके अणुभार अठारह का दे देंगे भाग। तो हमारे एच टू ओ के मोल कितने आए, पचपन पॉइंट पाँच हमारे एच टू ओ के मोल निकल के आए। क्लियर है? अब आगे देखिए, अब हम क्या करेंगे, जल के मोल भिन्न ज्ञात करेंगे कि जल के मोल भिन्न कितने हैं। मोल भिन्न निकालने का तरीका आपको आता ही है भाई, जिस भी पदार्थ को आपको मोल भिन्न निकालना है, जिस भी पदार्थ की, उसके मोलों की संख्या और उसमें भाग देते हैं, दे देते हैं विलयन में उपस्थित कुल जितने भी अवयव है उनके मोलों की संख्या का। तो देखिए हम लोग क्या करेंगे, हमें जल के मोल भिन्न निकालने हैं। जल के मोलों की संख्या कितनी है, पचपन पॉइंट पाँच है। अभी पीछे हम लोगों ने निकाली है ना जल के मोलों की संख्या हम लोगों ने निकाली है, तो जल के मोलों की संख्या है पचपन पॉइंट पाँच, इसमें हम भाग दे देंगे कुल मोलों की संख्या। तो कुल मोल कितने हो गए, देखो आपको बताया हुआ है कि भाई एक मोलल विलयन है, यानी जो विलेय घुला हुआ है उसका एक ग्राम है। मोलों की संख्या निकाली जल की, वो कितनी आई, पचपन पॉइंट पाँच, यानी एक मोलल विलयन तो वहां पे तो एक और यहाँ पचपन पॉइंट पाँच, यानी जो हमारे कुल मोलों की संख्या है या वो है वन प्लस पचपन पॉइंट पाँच, ये कुल मोल है।
अब इसमें जब इसका भाग दे देंगे हम लोग, पचपन पॉइंट पाँच है, और जब हम इसमें भाग दे देंगे वन प्लस पचपन पॉइंट पाँच का, तो ये हमारे निकल के आ जाएंगे जल के मोल भिन्न। कितने आए जल के मोल भिन्न? जीरो दशमलव नौ आठ दो। अब देखिए बच्चों, आप लोगों को पता है कि जब किसी भी विलायक में जब अवाष्पशील विलेय मिलाया जाता है तो बनने वाले जो विलयन का वाष्प दाब है वो विलायक के ऊपर क्या करता है, निर्भर करता है, या हम ये कह सकते हैं कि विलायक के मोल भिन्न के ऊपर निर्भर करता है। तो देखिए अब विलयन का वाष्प दाब क्या हो जाएगा, विलयन का वाष्प दाब P1 बराबर हो जाएगा P1 naught X one, P one naught X one. P one naught आपको पता है बारह दशमलव तीन दिया हुआ है, एक्स वन जो जल के मोल भिन्न है वो ये है जीरो दशमलव नौ आठ दो, ये भी हम लोगों को पता है। लीजिए भाई बारह दशमलव तीन को जीरो दशमलव नौ आठ दो से हम गुणा करेंगे तो हमारे विलयन का वाष्प दाब निकल के आएगा बारह दशमलव जीरो आठ किलो पास्कल। ठीक है, तो ये आपको समझ में आया होगा। तो हमें सबसे पहले करना क्या है इस प्रश्न में, हमें करना है जो जल हमारा विलायक है, विलायक के मोलों की संख्या निकालो। मोलों की संख्या निकालने के बाद विलायक के मोल भिन्न ज्ञात करो, और जब अगर विलायक का मोल भिन्न हमें ज्ञात हो जाता है तो हम विलयन का जो वाष्प दाब है वो आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। समझ में आया होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न नंबर अठारह क्या है, 114 ग्राम ऑक्टेन में किसी अवाष्पशील विलेय, एक अवाष्पशील विलेय है जिसका मोलर द्रव्यमान दिया गया है 40 ग्राम पर मोल की कितनी मात्रा घोली जाए कि ऑक्टेन का जो वाष्प दाब है वो घटकर मूल का 80% रह जाए। देखिए बच्चों वापस ध्यान से प्रश्न को समझिए कि प्रश्न क्या है, क्या पूछ रहा है हमसे कि भाई 114 ग्राम ऑक्टेन है, उसमें अवाष्पशील जो विलेय है जिसका कि मोलर द्रव्यमान हमें दिया गया है 40, उसकी कितनी मात्रा घोली जाए कि उसके वाष्प दाब में कमी आ जाए और वो मूल का कितना रह जाए, 80% रह जाए। तो यानी हम क्या करेंगे भाई, सीधा सीधा यहाँ पे वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन का फॉर्मूला लगाएंगे, क्योंकि हम लोगों को पता है कि जब किसी भी विलायक में अवाष्पशील विलेय मिलाया जाता है तो वाष्प दाब में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है। फॉर्मूला हम लोगों को पता ही है भाई, हम लोग सब पढ़ के आए वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन। अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे। देखिए माना शुद्ध ऑक्टेन का वाष्प दाब जिसे हम P1 note से प्रदर्शित करते हैं वो हमने मान लिया 100 है। भाई जो हमारा शुद्ध ऑक्टेन है उसका वाष्प दाब P1 note से जो प्रदर्शित करते हैं वो मान लिया 100 है। तो विलयन का वाष्प दाब P1 कितना होगा, 80।
अरे भाई 80 तो होगा, क्योंकि ये पूछ रहा है कि कितना उसमें विलेय घोला जाए कि वो कितना रह जाए, मूल का 80 प्रतिशत रह जाए। तो हमारे जो विलयन बनेगा उसका वाष्प दाब क्या हो जाएगा, 80 हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए बच्चों, वाष्प दाब के आपेक्षिक अवनमन का फॉर्मूला आप लोगों को पता है, P one naught minus P one upon P one naught, और ये बराबर है W two M one upon W one M two. ये आपको पता ही है कैसे आया। अरे भाई आप लोग ये पढ़ के आए formula, P one naught minus P one upon P one naught बराबर N two upon N one. ये हम लोग सब पढ़ के आए वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन में। और आपको पता है एन टू को हम क्या लिख सकते हैं, W two upon M two, इसको लिख सकते हैं एन वन को W one upon M one. तो ये हमारा क्या आ जाएगा, डब्ल्यू टू गुणा एम वन एम टू गुणा डब्ल्यू वन। तो यही तो चीज है, W two M one M two W one. Clear है। अब देखिए इस फॉर्मूले में हम लोग क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है भाई। इस फॉर्मूले में हम क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे। पी वन नोट हमें पता है भाई, पी वन नोट हमें पता है, पी वन नोट का मान है सौ, पी वन हमें पता है अस्सी है, ये पी वन नोट भी हमें पता है। जो डब्ल्यू टू है, जो विलेय की मात्रा है, ये हमें ज्ञात करनी है। देखिए बच्चों डब्ल्यू टू हमें ज्ञात करना है। जो एम टू है, एम टू हमें दिया हुआ है चालीस ग्राम पर मोल, एम टू का मान हमें दिया हुआ है। डब्ल्यू वन की बात करें तो ये जो डब्ल्यू वन है ये ऑक्टेन की मात्रा दी हुई है एक सौ चौदह, और ये एम वन, जो ये एम वन है ये हमारे ऑक्टेन का मोलर द्रव्यमान है, जो, जो भी क्या होता है एक सौ चौदह होता है। अगर आप ऑक्टेन का मोलर द्रव्यमान निकालेंगे एम वन तो ये एक सौ चौदह होता है। तो हम सारी वैल्यू पुट कर दें, तो देखिए वैल्यू पुट कर रहे हैं हम लोग, सौ माइनस अस्सी अपॉन सौ बराबर ये डब्ल्यू टू हमें ज्ञात करना है, डब्ल्यू टू गुणा एक सौ चौदह भाग दे दिया एक सौ चौदह गुणा चालीस, ठीक है। अब हमें ये डब्ल्यू टू निकालना है, डब्ल्यू टू को हम इस साइड ले आते हैं, तो सौ में से अस्सी गए तो ये तो, ये तो क्या हो जाएंगे भाई, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, क्लियर है। अब हमें डब्ल्यू टू निकालना है तो ये हमारा ये हो जाएगा एक सौ चौदह गुणा चालीस गुणा बीस, इसमें भाग दे देंगे सौ गुणा एक सौ चौदह का, और जो हमारा आंसर निकल के आएगा वो निकल के आएगा आठ ग्राम। यानी जो हम विलेय की मात्रा की बात कर रहे हैं कि कितना विलेय घोला जाए कि जो वाष्प दाब है वो मूल का अस्सी प्रतिशत रह जाए, तो वो मात्रा निकल के आई है आठ ग्राम। तो देखिए ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। बस वही जो पहले वाला तरीका है वो आपको काम में लेना है। भाई सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि हमें क्या-क्या दिया हुआ है, जो प्रश्न है, जो न्यूमेरिकल प्रश्न होते हैं उनमें हमें क्या-क्या दिया हुआ है और क्या पूछ रहा है, और थोड़ा सा हमें दिमाग लगाना है कि कौन सा फॉर्मूला वहाँ पे अप्लाई होगा, ठीक है। तो ये प्रश्न आपको समझ में आया होगा। अगला देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है। देखिए प्रश्न नंबर उन्नीस देखिए बच्चों, बहुत अच्छा प्रश्न है, सब बहुत अच्छे से समझना इसे। एक विलयन जिसे एक अवाष्पशील ठोस के 30 ग्राम को 90 ग्राम जल में विलीन करके बनाया गया है। देखिए वापस देखिए, एक विलयन है जिसे अवाष्पशील ठोस के 30 ग्राम को 90 ग्राम जल में विलीन करके बनाया गया है। उसका दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर वाष्प दाब 2.8 किलो पास्कल है। भाई दो सौ अट्ठानवे पर वाष्प दाब दिया गया है, 2.8 किलो पास्कल है। विलयन में 18 ग्राम जल और मिलाया जाता है। भाई 18 ग्राम जल अगर और मिलाया जाता है जिससे नया वाष्प दाब दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर कितना हो जाता है, 2.9 किलो पास्कल हो जाता है। तो निम्नलिखित की गणना कीजिए। सबसे पहले हमें ज्ञात करना है विलेय का मोलर द्रव्यमान। क्या ज्ञात करना है? मोलर द्रव्यमान निकालना है। और दूसरा दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर जल का हमें वाष्प दाब ज्ञात करना है। तो देखिए बच्चों, इस प्रश्न को बहुत तरीके से हमें समझने की जरूरत है। सबसे पहले देखिए, अवाष्पशील ठोस की मात्रा आपको दी गई है 30 ग्राम है और जो विलायक है वो कितना है, 90 ग्राम है। उस, उस परिस्थिति में तो दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर वाष्प दाब आ रहा है 2.8, ठीक है। अगर उसमें हमने 18 ग्राम जल और मिला दिया तो उस परिस्थिति में जो वाष्प दाब आएगा वो 2.9 हो जाएगा। अब हमें करना क्या है, विलेय का मोलर द्रव्यमान क्या करना है, हमें ज्ञात करना है। तो देखिए बच्चों, इसे आप कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए विलेय का द्रव्यमान हमें दिया गया है 30 ग्राम, जो विलेय है उसका द्रव्यमान हमें दिया गया है 30 ग्राम है। तो माना विलेय का मोलर द्रव्यमान क्या है, कैपिटल एम। भाई जो विलेय की मात्रा है ग्राम में 30 ग्राम वो हमें दी हुई है विलेय की मात्रा, तो हम मान लेते हैं कि विलेय का जो मोलर द्रव्यमान है वो क्या है, कैपिटल एम है। तो विलेय के मोल क्या होंगे, सबसे पहले हम विलेय के मोलों की संख्या ज्ञात करेंगे। तो विलेय के मोल हो जाएंगे विलेय की ग्राम में मात्रा जो 30 है उसमें भाग दे देंगे विलेय के मोलर द्रव्यमान का, ठीक है। तो ये निकल के आ गया 30 भाग दे दिया हमने एम का, 30 बटा एम। क्लियर है। आगे देखिए, जो विलायक है, विलायक जो हमारा जल है उसका द्रव्यमान हमें पता है कितना है, 90 ग्राम है। और इस हमें पता है कि जल का जो मोलर द्रव्यमान होता है वो 18 होता है, सबको पता है हम लोगों को। तो विलायक के जो मोल है, विलायक के मोल कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे 90 अपॉन 18। भाई जो जल की मात्रा है उसमें हम क्या कर देंगे, जल के मोलर द्रव्यमान का भाग दे देंगे। चलिए हमारे पास कितना निकल के आया, विलायक के मोल कितने निकल के आए, 5 मोल निकल के आए, ठीक है। अब आगे देखिए, विलायक का मोल अंश सबसे पहले हम लोग ज्ञात करेंगे। क्या करेंगे? विलायक का मोल अंश ज्ञात करेंगे। देखिए बच्चों, मोल अंश निकालना आपको आता है, समझाया हुआ है भाई, जिस भी पदार्थ का या जिस भी अवयव का आपको मोल अंश निकालना है तो उसके मोलों की संख्या और उसमें हम भाग दे देते हैं कुल मोलों की संख्या का। तो देखिए हमें विलायक यानी विलायक का मतलब है जल, विलायक जल ही तो है, तो जल का मोल अंश हमें निकालना है। भाई देखिए जल के मोलों की संख्या क्या है? पाँच, तो ये हमने ऊपर लिख दिया पाँच। अब पाँच में हम लोग भाग दे देंगे कुल मोलों की संख्या का, और कुल मोल क्या होगा? पाँच प्लस तीस बटा एम। अरे भाई कुल मोल यही तो हो जाएंगे, five plus thirty upon M, ये हमारे कुल मोल हो जाएंगे। तो लीजिए इस तरीके से हमने विलायक का क्या है, मोल अंश निकाल सकते हैं। आगे देखिए, तो जब हम इसको वो करेंगे सॉल्व तो ये हो जाएगा five M upon five M plus तीस, और इस तरीके से हमारा जो निकल के आएगा मोल अंश विलायक का, वो निकल के आएगा m upon six plus M. जब आप इसे सॉल्व करेंगे ये निकल के आएगा m upon six plus M. ठीक है, अब देखिए विलयन का जो आंशिक दाब होता है P1, वो बराबर होता है P1 नोट एक्स वन के। ये हम लोग सब पढ़ के आए भाई, जो विलयन है उसका आंशिक दाब P1 नोट एक्स वन के बराबर होगा। अब इधर देखिए P1 हम लोगों को पता है भाई, हमें वहां पे दिया हुआ है शुरू में कितना है, 2.8 है, तो लीजिए भाई P1 है हमारा 2.8। P1 नोट हम लोगों को पता करना है, और ये जो विल-, ये x1 है यहाँ पे जो विलायक जो जल के क्या है, मोल भिन्न है। लीजिए भाई हमने ये जल के मोल भिन्न x1 का मान यहाँ पे रख दिया, रख दिया। इस, इस इक्वेशन को, ये जो इक्वेशन निकल के आई इसको हमने नाम दे दिया समीकरण नंबर 1। ठीक है भाई, यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। हमने यहाँ सबसे पहले क्या किया है, जो हमारा विलायक है, विलायक के हम लोगों ने मोल भिन्न ज्ञात कर लिए, ये मोल भिन्न निकाल लिए हमने जल के, और उसके बाद हमने विलयन का आंशिक दाब निकाल लिया, और विलयन का आंशिक दाब P1 बराबर होता है P1 नोट एक्स वन के। लीजिए हमने इसमें वैल्यू पुट करके ये समीकरण 1 हम लोगों ने प्राप्त कर ली। अब आगे देखिए, विलयन में 18 ग्राम, बेटा विलयन में 18 ग्राम जल और, और मिला रहे हैं हम लोग, तो 18 ग्राम का मतलब क्या हुआ, एक मोल। अरे भाई आपको पता है 18 ग्राम मान लो जल है, और हमें पता है विल-, जल का मोलर द्रव्यमान भी 18 है, तो क्या हो गया, इसको हम एक मोल बोल सकते हैं। तो देखिए विलयन में 18 ग्राम यानी एक मोल जल और मिलाया जाता है, तो अब जल के मोल कितने हो गए भाई, अभी हमने इससे पहले निकाला, पहले वाली स्लाइड में हमारे पास कितने मोल निकल के आए थे विलायक के, यानी जल के कितने मोल निकल के आए थे, 5 मोल निकल के आए थे। अब हमने अगर 18 ग्राम जल और मिला दिया, यानी एक मोल जल और मिला दिया, तो अब हमारे पास जल के मोल कितने हो गए, 6 मोल। जल के कितने मोल हो गए, 6 मोल हो गए। अब हम देखिए इससे वो ज्ञात करेंगे हम लोग मोल भिन्न वगैरह।
तो अब विलायक यानी अब H2O के मोल भिन्न क्या हो जाएंगे? देखिए बच्चों, जब हमने एक मतलब एक मोल और मिला दिया, कहने का मतलब है हमने 18 ग्राम जल और मिला दिया, तो अब देखिए मोल भिन्न क्या हो जाएंगे। इसको मैं डिनोट करूंगी एक्स वन डैश से। भाई वहां पे जो जल के मोल भिन्न थे उसको मैंने दिखाया था एक्स वन से, और यहाँ पे मैं इसको प्रदर्शित करूंगी एक्स वन डैश। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, वही जल के जल के कितने मोल है और उसमें हम भाग दे देंगे कुल मोल, और अब कुल मोल क्या हो जाएगा, six plus thirty upon M, ठीक है। तो लीजिए हमने कर दिया, हमारे पास निकल के आया m upon five plus m, ये हमारे पास निकल के आया है। अब देखिए यहाँ भी वही विलयन का जो आंशिक दाब है, जो P1 है, इसको अब हम नाम देंगे P1 डैश। भाई अब हम जब हम लोगों ने जल और मिला दिया तो अब जो आंशिक दाब है उसको हम डिनोट करेंगे P1 डैश से। तो P1 डैश बराबर हो जाएगा P1 not x one dash के बराबर हो जाएगा। क्लियर है। अब देखिए वैल्यू पुट करते हैं। भाई जब हमने जल और मिलाया तो वाष्प दाब हमारा कितना आया, दो दशमलव नौ आया था। लीजिए भाई दो दशमलव नौ बराबर पी वन नॉट, ये ऐसे कैसे आ गया ये हमें पता करना है, और एक्स वन डैश की जगह हमने ये वैल्यू पुट कर दी m upon five plus m, और ये हमारी निकल के आ गई इक्वेशन नंबर सेकंड। सेकंड नाम दे दिया इस समीकरण को। अब आगे देखिए समीकरण दो में समीकरण एक का भाग देने पर, जो हमारी ये समीकरण नंबर दो है इसमें जो हमारी समीकरण नंबर एक थी उसका हम डिवाइड करेंगे। तो देखिए ये हो जाए हमारे पास क्या निकल के आएगा, दो दशमलव आठ बटा दो दशमलव नौ बराबर पाँच plus M six plus M, ये हमारे पास निकल के आएगा। इसे आगे सॉल्व करेंगे। देखिए तो देखिए जो दो दशमलव आठ है वो तो गुणा हो जाएगा सिक्स प्लस एम से, और दो दशमलव जो नौ है वो गुणा हो जाएगा फाइव प्लस एम से। और अब हम जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो एम की वैल्यू निकल के आएगी वो निकल के आएगी तेईस ग्राम पर मोल। देखिए बच्चों जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो ये कैपिटल एम है ये निकल के आएगा तेईस ग्राम पर मोल। और ये क्या निकल के आया है, ये निकल के आया है विलेय का मोलर द्रव्यमान। अतः विलेय का मोलर द्रव्यमान कितना है, तेईस ग्राम पर मोल। क्लियर है, यहाँ तक समझ में आ गया। अब आगे हम पता करेंगे वाष्प दाब को। देखिए समीकरण दो में m का मान रखने पर, जो ये हमारा m का मान निकल के आया है तेईस, इसे हम समीकरण नंबर दो में रखेंगे। देखिए समीकरण नंबर दो क्या है, ये वाली, ये जो हमें हमारी समीकरण नंबर दो है दो दशमलव नौ बराबर P one naught into M upon five plus M, यहाँ पे हम ये m का मान रख देंगे, रख देंगे। M का मान रखने पे देखिए क्या होगा, लीजिए भाई आपने यहाँ भी m का मान रख दिया तेईस, यहाँ भी m का मान रख दिया तेईस, ठीक है। और जब हम इसे अब सॉल्व करेंगे, इसे जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो देखिए हमारे पास जो वाष्प दाब निकल के आएगा वो निकल के आएगा तीन दशमलव पाँच तीन किलो पास्कल। देखिए बच्चों, जो वाष्प दाब निकल के आएगा तीन दशमलव पाँच तीन किलो पास्कल निकल के आएगा। तो देखिए ये प्रश्न आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से हमने दो अलग-अलग इक्वेशन बनाई। एक बार तो जब नब्बे ग्राम जल था तब बनाई, तब हम लोगों ने मोल भिन्न ज्ञात किया और हम लोगों ने विलयन के वाष्प दाब की एक समीकरण नंबर एक बनाई। और जब हमने 18 ग्राम जल और मिलाया तो उसके आधार पर भी हम लोगों ने विलयन के वाष्प दाब की समीकरण नंबर दो बनाई। फिर समीकरण नंबर एक में दो का भाग देकर सबसे पहले हमने विलेय के मोलर द्रव्यमान ज्ञात करे, ठीक है। और जब विलेय का मोलर द्रव्यमान हमें ज्ञात हो गया तो दोनों में से किसी भी समीकरण में हम अगर एम का मान रख देंगे तो हमें ये जो वाष्प दाब है वो हमें पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये प्रश्न आपको समझ में आया होगा। आगे देखिए, अब प्रश्न नंबर बीस, देखिए शक्कर के पाँच प्रतिशत द्रव्यमान जलीय विलयन का हिमांक दो सौ इकहत्तर केल्विन है। यदि शुद्ध जल का हिमांक दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह केल्विन है तो ग्लूकोज के पाँच प्रतिशत जलीय विलयन के हिमांक की गणना कीजिए। देखिए बच्चों क्या है इसमें कि जो शक्कर का पाँच प्रतिशत जलीय विलयन है उसका हिमांक आपको दिया हुआ है, शुद्ध जल का हिमांक भी आपको दिया हुआ है दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह केल्विन है। अब हमें क्या करना है, जो ग्लूकोज का पाँच प्रतिशत जलीय विलयन है उसके लिए हमें हिमांक की क्या करनी है, गणना करनी है। तो हम इसमें क्या करेंगे, जो हिमांक अवनमन का हमारा सूत्र है, भाई हम लोगों ने पढ़ा है हिमांक में अवनमन, उस सूत्र को हम लोग काम में लेकर यहाँ पे क्या करेंगे, हिमांक की गणना करेंगे। तो देखिए आपको कैसे करना है। शक्कर के पाँच प्रतिशत द्रव्यमान विलयन का अर्थ है पाँच ग्राम शक्कर और पिचानवे ग्राम एच टू ओ, ठीक है। आगे देखिए डब्ल्यू टू आपको पता है जो विलेय की मात्रा है वो पाँच ग्राम है और जो डब्ल्यू वन है वो है पिचानवे ग्राम। यहाँ पे डब्ल्यू वन है आपका जो जल है विलायक है उसकी मात्रा है। एम टू की हम लोग बात करें तो एम टू शक्कर का मोलर द्रव्यमान है और शक्कर का मोलर द्रव्यमान कितना होता है, तीन सौ बयालीस ग्राम पर मोल होता है। देखिए बच्चों शक्कर का फॉर्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven. जब आप इसका मोलर द्रव्यमान निकालेंगे तो ये मोलर द्रव्यमान निकल के आएगा तीन सौ बयालीस ग्राम पर मोल, ठीक है। डेल टी एफ यानी हिमांक में अवनमन आप लोग निकाल सकते हैं। हम लोग क्या करेंगे, जो जल का हम लोगों को हिमांक दिया हुआ है दो सौ तिहत्तर पंद्रह, उसमें से हम क्या करेंगे, जो शक्कर के पाँच प्रतिशत जलीय विलयन का हिमांक है उसको हम लोग घटा देंगे। ये निकल के आ गया दो दशमलव पंद्रह। ठीक है, अब देखिए हम सारी वैल्यू पुट करते हैं। के एफ बराबर डेल टी एफ गुणा एम टू गुणा डब्ल्यू वन, इसमें हम भाग देंगे हजार डब्ल्यू टू का। यहाँ पे हम वैल्यू पुट करेंगे। देखिए बच्चों, के एफ बराबर दो दशमलव पंद्रह गुणा तीन सौ बयालीस गुणा पिचानवे, हमने भाग दे दिया हजार गुणा पाँच का, और ये के एफ यानी जो हमारा मोलल अवनमन स्थिरांक है वो कितना निकल के आया है, तेरह दशमलव नौ सात केल्विन किलोग्राम पर मोल निकल के आया है। क्लियर है। अब आगे देखिए, अब हम ग्लूकोज के पाँच प्रतिशत जलीय विलयन के लिए हिमांक ज्ञात करेंगे। तो देखिए हमें के एफ तो ज्ञात हो ही गया भाई। सबसे पहले हमने क्या किया, के एफ की क्वांटिटी, के एफ की मात्रा ज्ञात कर ली। अब हम यहाँ पे इस टी एफ फॉर्मूले में टी एफ का मान ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा के एफ गुणा हजार गुणा डब्लू टू भाग दे देंगे एम टू गुणा डब्लू वन। और अब हम यहाँ पे ये के एफ का जो मान है वो मान रख के देखिए आगे, ये देखिए हम लोग यहाँ पे के एफ का मान हमने ये रख दिया, एम टू हमारा ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान 180 हो गया, और जब हम सब वैल्यू को पुट करके आंसर निकालेंगे तो हमारा ये आएगा चार दशमलव जीरो आठ केल्विन। ठीक है, अब हम क्या करेंगे कि विलयन का हिमांक कितना है। अब हम लोगों को पता है कि जैसे ही अवाष्पशील विलेय को मिलाया जाता है हिमांक में कमी आ जाती है। अब हमें विलयन का हिमांक ज्ञात करना है तो जो हमारे शुद्ध जल का जो हिमांक है उसमें से हम चार दशमलव जीरो आठ को घटा देंगे और हमारा आंसर निकल के आएगा दो सौ उनहत्तर दशमलव जीरो सात केल्विन। ठीक है, ये समझ में आया होगा। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। प्रश्न नंबर इक्कीस देखिए, दो तत्व ए एवं बी मिलकर ए बी टू एवं ए बी फोर सूत्र वाले दो यौगिक बनाते हैं। भाई ए और बी जो मिलकर ए बी टू और ए बी फोर वाले यौगिक बनाते हैं। 20 ग्राम बेंजीन में घोलने पर एक ग्राम ए बी टू हिमांक को दो दशमलव तीन केल्विन अवनमित करता है। देखिए बच्चों, 20 ग्राम बेंजीन में जब एक ग्राम ए बी टू मिलाते हैं तो ये हिमांक को दो दशमलव तीन केल्विन तक अवनमित कर देता है। जबकि एक ग्राम ए बी फोर से क्या होता है ये अवनमन, एक दशमलव तीन केल्विन का अवनमन होता है। बेंजीन के लिए मोलर अवनमन स्थिरांक पाँच दशमलव एक केल्विन किलोग्राम पर मोल है। तो ए एवं बी के परमाण्वीय द्रव्यमान की हमें क्या करनी है, गणना करनी है। तो देखिए समझिए बच्चों कैसे करना है इस प्रश्न को।
सबसे पहले हम यौगिक ए बी टू की बात करेंगे। जो ए बी टू है उसकी बात करेंगे तो ए बी टू के लिए हमें पता है कि इसके लिए डब्ल्यू टू, डब्ल्यू टू यानी जो विलेय है उसकी जो मात्रा है वो कितनी हो गई, एक ग्राम हो गई। क्लियर है। अब हम विलायक की बात करें, डब्ल्यू वन हम लेते हैं विलायक के लिए, विलायक की मात्रा हो गई बीस ग्राम। डेल टी एफ यानी अवनमन सीधा सीधा हमें दिया हुआ है दो दशमलव तीन केल्विन का वहाँ पे अवनमन हो रहा है, और जो मोलल अवनमन है स्थिरांक है वो भी हमें दिया हुआ है पाँच दशमलव एक। देखिए बच्चों प्रश्न को देखिए वापस, ये सब हमें दिया हुआ है। मोलर अवनमन स्थिरांक हम लोगों को दिया हुआ है, बीस ग्राम हमें बताई हुई है कि बेंजीन जो विलायक है उसकी मात्रा हमें दी हुई है। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सारी वैल्यू को हम लोग पुट करेंगे, सारी वैल्यूज हम लोग पुट करेंगे। ये डेल टी एफ है, हमें डेल टी एफ बराबर ये फॉर्मूला होता है हमारा। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सारी वैल्यूज को पुट करेंगे और जो वैल्यू दी हुई है उनको पुट करके हम लोग ये एम टू का मान ज्ञात करेंगे। तो देखिए के एफ गुणा डब्ल्यू टू गुणा हजार, इसमें भाग दे देंगे डेल टी एफ और डब्ल्यू वन का। चलिए भाई हमने सारी वैल्यू पुट करके ये हमारा निकल के आया एक सौ दस पॉइंट आठ सात ग्राम पर मोल। ये क्या निकल के आया, ये हमारे जो ए बी टू है, जो ए बी टू यौगिक है, इस ए बी टू यौगिक का मोलर द्रव्यमान निकल के आया है एक सौ दस पॉइंट आठ सात। ठीक है, ए बी टू के लिए हम लोगों ने निकाल लिया, अब ए बी फोर के लिए निकालेंगे। देखिए अब बात करेंगे यौगिक ए बी फोर के लिए। देखिए बच्चों ए बी फोर की हम लोग बात करें तो वही विलेय की मात्रा एक ग्राम, विलायक वही बीस ग्राम है और यहाँ पे अवनमन दिया हुआ है एक दशमलव तीन केल्विन। क्लियर है। और जो मोलल अवनमन स्थिरांक है वो पाँच दशमलव एक दिया हुआ है। चलिए यहाँ पे भी हम क्या करते हैं, ए बी फोर के लिए मोलर द्रव्यमान निकाल लेते हैं। एम टू बराबर के एफ डब्ल्यू टू गुणा हजार भाग दे देंगे del T F W one का। अब हम लोग क्या करेंगे, ये सारी वैल्यू पुट कर देंगे और हमारे पास जो ये एम टू निकल के आ गया, यानी जो ए बी फोर, जो ए बी फोर हमारा यौगिक है, इसके लिए हमारा मोलर द्रव्यमान निकल के आया है एक सौ छियानवे पॉइंट पंद्रह। कितना निकल के आया है, एक सौ छियानवे पॉइंट पंद्रह निकल के आया है। अब देखिए माना ए का परमाणविक द्रव्यमान हम लोग मान लेते हैं स्मॉल ए और बी का परमाणविक द्रव्यमान क्या मान लेते हैं हम लोग स्मॉल बी। तो ए बी टू का मोलर द्रव्यमान क्या होगा, ये हो जाएगा ए प्लस टू बी हो जाएगा। इसी तरीके से देखिए ए प्लस टू बी। अब ये हमने जो अभी हमने ए बी टू का जो मोलर द्रव्यमान हमने निकाला था, देखिए पीछे वो हम लोगों ने कितना निकाला था, देखिए बच्चों वो हमने निकाला था एक सौ दस दशमलव आठ सात निकाला था ना हमने ए बी टू के लिए। तो क्या होगा, ये जो हमारा ए प्लस टू बी है ये बराबर हो जाएगा एक सौ दशमलव डॉट आठ सात के बराबर। क्लियर है। अब इसी तरीके से अगर ए बी फोर की बात करें तो ए बी फोर का मोलर द्रव्यमान ए प्लस फोर बी ये बराबर हो जाएगा एक सौ छियानवे पॉइंट पंद्रह के। देखिए पीछे ये हमने निकाला था एक सौ छियानवे पॉइंट पंद्रह, ये हमने ए बी फोर के लिए निकाला था। तो जो ए बी फोर के लिए हमारा मोलर द्रव्यमान है ए प्लस फोर बी वो बराबर हो जाएगा एक सौ छियानवे पॉइंट पंद्रह के। इसको हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर वन, इसको हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर टू। क्लियर है। अब इक्वेशन नंबर टू में से हम इक्वेशन नंबर वन को घटाएंगे तो लास्ट में हमारे पास b निकल के आएगा बयालीस दशमलव छः चार। जो b हमारे पास b का, जो b का परमाणुक द्रव्यमान है b, वो निकल के आएगा बयालीस पॉइंट छः चार। अब इस बयालीस पॉइंट छः चार को हम लोग क्या करेंगे, इस b के मान को समीकरण एक में रख देंगे। तो देखिए समीकरण एक में b का मान रखने पर, यानी यहाँ पे हम लोग रख देंगे बयालीस दशमलव छः चार रख दिया, और ये हमारा ए का मान निकल के आया है पच्चीस दशमलव पाँच नौ। ठीक है, यानी ये तो हमारा ए का परमाणविक द्रव्यमान है और ये हमारे बी का परमाणुक द्रव्यमान निकल के आया है। तो देखिए ए परमाणु का द्रव्यमान निकल के आया है 25.59 और बी परमाणु का द्रव्यमान निकल के आया है बयालीस पॉइंट छः चार। ठीक है, तो ये आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से हमें परमाणु द्रव्यमान निकालना है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 22 क्या है। 300 केल्विन पर 36 ग्राम प्रति लीटर सांद्रता वाले ग्लूकोज के विलयन का परासरण दाब चार दशमलव नौ आठ बार है। देखिए बच्चों, ये आपको दिया हुआ है कि 300 केल्विन पर 36 ग्राम प्रति लीटर सांद्रता वाले जो ग्लूकोज का विलयन है उसका परासरण दाब दिया हुआ है चार दशमलव नौ आठ बार। यदि इसी ताप पर विलयन का परासरण दाब एक दशमलव पाँच दो बार हो तो उसकी सांद्रता क्या होगी। देखिए बच्चों, अगर ये परासरण दाब एक दशमलव पाँच दो बार हो तो हमें उसकी क्या ज्ञात करनी है, सांद्रता ज्ञात करनी है। तो देखिए कैसे करेंगे, क्या दिया गया है हमें, हमें परासरण दाब दिया गया है जो है चार दशमलव नौ आठ बार दिया हुआ है। सांद्रता सी हमें पता है, अभी सांद्रता सी कैसे निकालेंगे, ग्राम में मात्रा और उसमें भाग दे देंगे मोलर द्रव्यमान का। तो भाई ग्राम में मात्रा हमें दी हुई है, भाई ग्लूकोज की कितनी मात्रा है 36 और मोलर द्रव्यमान होता है 180, तो इससे हम सी निकाल लेंगे, सांद्रता निकाल लेंगे। अब परासरण दाब का फॉर्मूला होता है पाई बराबर सी आर टी। भैया फॉर्मूला होता है पाई बराबर सी आर टी।
तो सबसे पहले हम इस आर को ज्ञात करेंगे। क्या ज्ञात करेंगे हम? आर की वैल्यू ज्ञात करेंगे। देखिए कैसे करेंगे। पाई बराबर सी आर टी, ये पाई जो परासरण दाब है वो दिया हुआ है चार दशमलव नौ आठ रख दिया हमने। सी का मान छत्तीस बटा एक सौ अस्सी रख दिया हमने, आर का आर और टी हमें दिया हुआ है तीन सौ केल्विन। तो अब हम इससे क्या निकालेंगे? आर. देखिए ये हम लोगों ने लीजिए, इस तरीके से हम लोग आर निकाल लेंगे। आर का मान आ गया चार दशमलव नौ आठ गुणा एक सौ अस्सी अपॉन छत्तीस गुणा तीन सौ। ठीक है बच्चों, अब आगे देखिए, यदि परासरण दाब एक दशमलव पाँच दो बार हो तो सांद्रता क्या होगी, हमें यही तो ज्ञात करना है। तो वापस देखिए यही सूत्र लगाएंगे, पाई बराबर सी आर टी। अब हम लोगों को ये सांद्रता ज्ञात करनी है। पाई हमें पता है भाई, जो परासरण दाब है वो है एक दशमलव पाँच दो, ये हमने रख दिया। सी हमें ज्ञात करना है, आर हम लोगों ने ये निकाल ही लिया, ये आर का मान यहाँ रख देंगे हम लोग, और टेम्परेचर हमें पता है तीन सौ रख दिया। और ये देखिए लास्ट में हमारी सांद्रता ये निकल के आई जीरो दशमलव जीरो छः एक मोल पर लीटर। तो ये हमारी क्या निकल के आई? सांद्रता निकल के आई। तो कुछ भी नहीं करना है, बहुत आसान प्रश्न है, सीधा सीधा परासरण दाब का फॉर्मूला लगाना है, पाई बराबर सी आर टी। तो सबसे पहले जो आर है वो हम लोग ज्ञात कर लेंगे, जो स्थिरांक है आर, और फिर जैसे आर का मान हमें प्राप्त हो गया तो अब हम इस परासरण दाब के लिए सांद्रता ज्ञात कर लेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तेईस देखिए, निम्नलिखित युग्मों में उपस्थित सबसे महत्वपूर्ण अंतर आणविक आकर्षण बलों का सुझाव दीजिए। हमें आणविक आकर्षण बल बताने हैं। पहला बताना है एन हेक्सेन व एन ऑक्टेन के बीच में। तो देखिए बच्चों, एन हेक्सेन व एन ऑक्टेन की बात करें, दोनों ही अध्रुवीय होते हैं और इनके बीच में पाया जाता है वॉन्डरवॉल वॉन्डरवॉल जो आकर्षण बल होता है, कौन सा होता है? वॉन्डरवॉल वॉन्डरवॉल वाला। ठीक है, ऐसी आयोडीन में सी सी एल फोर की बात करें, ये भी अध्रुवीय फॉर्म में होते हैं और इनके बीच में भी जो आकर्षण पाया जाता है वो वॉन्डरवॉल वॉन्डरवॉल आकर्षण बल पाया जाता है, वॉन्डरवॉल वॉन्डरवॉल। अब N A C L O four व एच टू ओ की हम लोग बात करें तो देखिए बच्चों, ये तो आयनिक फॉर्म में टूटने की इसकी क्षमता होती है, ये एक आयन है और ये हमें पता है द्विध्रुव होता है, इसमें ध्रुवंता पाई जाती है, यानी इसमें पा-, इनमें पाया जाता है आयन द्विध्रुव, आयन द्विध्रुव आकर्षण बल पाया जाता है। मैथेनॉल और एसीटोन की हम लोग बात करें तो देखिए मैथेनॉल और एसीटोन में हाइड्रोजन बंध बनाने की क्षमता पाई जाती है, तो इनके मध्य जो आकर्षण बल होता है वो हाइड्रोजन बंध प्रकार का होता है। और देखिए बच्चों, एसीटोन नाइट्राइल और एसीटोन की हम लोग बात करें तो एसीटोन नाइट्राइल और एसीटोन दोनों ही द्विध्रुव के रूप में पाए जाते हैं, तो इनमें द्विध्रुव द्विध्रुव आकर्षण बल पाया जाता है दोनों में ही। दोनों में ही कौन सा इनका, इनके बीच में आकर्षण बल? द्विध्रुव द्विध्रुव आकर्षण बल पाया जाता है। तो देखिए आंसर कैसे लिख के आएंगे हम एग्जाम में।
पहले में वॉन्डरवॉल आकर्षण बल, भाई अभी हमने देखा ना कि भाई इनके बीच में क्या होता है, वॉन्डरवॉल आकर्षण बल होता है। ऐसे ही दूसरे की हम लोग बात करें, इसमें भी वॉन्डरवॉल आकर्षण बल होता है। तीसरा देखिए, तीसरा भी मैंने आपको बताया था, इनके बीच में आयन और द्विध्रुव, आयन द्विध्रुव आकर्षण बल होता है, इसे आयन द्विध्रुव अन्योन्य क्रिया भी कह सकते हैं। तो ये देखिए आयन द्विध्रुव अन्योन्य क्रिया, चौथे में हाइड्रोजन बंध और पांचवें में द्विध्रुव द्विध्रुव अन्योन्य क्रिया पाई जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चौबीस देखिए, विलेय विलायक आकर्षण के आधार पर निम्नलिखित को एन ऑक्टेन की विलेयता के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। देखिए बच्चों, KCl, CH3OH, CH3CN और साइक्लोहेक्सेन, इन्हें हमें क्या करना है, एन ऑक्टेन में इनकी विलेयता के बढ़ते क्रम में लिखना है। देखिए बच्चों, आप लोगों को मैंने विलेयता के बारे में बताया था और मैंने ये कहा था कि समान समान को घोलता है, यानी जो ध्रुवीय पदार्थ होते हैं वो ध्रुवीय विलायक में घुल जाते हैं और जो अध्रुवीय पदार्थ होते हैं वो अध्रुवीय विलायक में घुलते हैं। अब देखिए एन ऑक्टेन की हम लोग बात करें, ये कैसा विलायक है, अध्रुवीय विलायक है। कहने का मतलब है इनमें से जो अध्रुवीय होगा उसकी विलेयता इसमें सबसे अधिक होगी। तो देखिए इसका क्रम क्या होगा, सबसे पहले साइक्लोहेक्सेन की सबसे ज़्यादा विलेयता होगी, उसके बाद C H three C N की, सी एच थ्री ओ एच यानी मैथेनॉल की, और उसके बाद के सी एल की, क्योंकि के सी एल हमारा क्या होता है, आयनिक होता है, के प्लस और सी एल माइनस में टूट जाता है ना। तो ये क्रम होगा एन ऑक्टेन की एन ऑक्टेन में इनकी विलेयता का। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न नंबर 25, पहचानिए कि निम्नलिखित यौगिकों में से कौन से जल में अत्यधिक विलेय, आंशिक रूप से विलेय तथा अविलेय है। देखिए बच्चों, यहाँ पे भी वही कंसेप्ट लगेगा, समान समान को घोलता है। अब बात कर रहे हैं जल की, जल ध्रुवीय विलायक है तो ध्रुवीय पदार्थ जल में आसानी से विलय हो जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं फिनोल के बारे में। देखिए बच्चों, जो फिनोल होता है वो ध्रुवीय होता है, फिनोल में ध्रुवंता पाई जाती है, लेकिन इसका जो हाइड्रोकार्बनिक भाग है, जो अध्रुवीय भाग है, उसका आकार थोड़ा बड़ा होता है। इस कारण से फिनोल जल में क्या होता है, आंशिक विलय। क्या होता है, आंशिक विलय होता है। अगर हम टालुइन की बात करें, टालुइन तो हाइड्रोकार्बनिक भाग है, टालुइन अविलेय होता है। क्या होता है, अविलेय। फार्मिक अम्ल की बात करें तो फार्मिक अम्ल जल के साथ हाइड्रोजन बंध बना लेता है, तो ये क्या होता है, अत्यधिक विलय होता है, अत्यधिक विलय। इसी तरीके से एथिलीन ग्लाइकोल भी अत्यधिक विलय होता है।
क्लोरोफॉर्म अविलय, अध्रुवीय है तो ये अविलय होता है। और पेंटेनोल भी क्या होता है? पेंटेनोल भी इसमें आंशिक विलय होता है। देखिए बच्चों, पेंटेनोल हाइड्रोजन बंध का तो निर्माण करता है, लेकिन पेंटेनोल में अध्रुवीय भाग क्या होता है? थोड़ा बड़ा होता है। जो हाइड्रोकार्बनिक भाग है उसका साइज थोड़ा बड़ा होता है, इसलिए आंशिक विलय। ठीक है, आंशिक विलय। देखिए ये आंसर दिए हुए हैं, फिनोल आंशिक विलय, टॉलुइन अविलय या अत्यधिक विलय फार्मिक अम्ल, एथिलीन ग्लाइकोल अत्यधिक विलय, क्लोरोफॉर्म अविलय और पेंटेनॉल आंशिक विलय। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर 26 देखिए, यदि किसी झील के जल का घनत्व दिया हुआ है एक दशमलव दो पाँच ग्राम प्रति मिलीलीटर तथा उसमें बानवे ग्राम Na प्लस आयतन प्रति किलो जल में उपस्थित है। देखिए प्रति किलो जल में, तो झील में Na प्लस आयन की मोललता ज्ञात कीजिए। बहुत आसान प्रश्न है, मोललता ज्ञात करनी है। यानी अब मोललता के लिए सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए? विलेय के मोलों की संख्या। यानी हम क्या करेंगे, Na प्लस के मोलों की संख्या ज्ञात करेंगे। तो देखिए बच्चों कैसे करना है, Na प्लस का द्रव्यमान हमें पता है 92 ग्राम दिया हुआ है। अब Na प्लस के मोल निकालने हैं, तो हम मोल निकालने के लिए क्या करेंगे, जो ग्राम में मात्रा है उसमें इसके अणुभार का भाग दे देंगे, 23 का भाग दे देंगे। लीजिए इसके मोल कितने निकल के आ गए, 4 निकल के आ गए। अब विलायक का द्रव्यमान, जल का द्रव्यमान दिया हुआ है, देखिए प्रति किलो, प्रति किलो का मतलब क्या हो गया, 1000 ग्राम। बस मोललता के सूत्र में वैल्यू पुट कर देंगे। देखिए बच्चों, मोललता बराबर विलेय के मोल जो 4 ग्राम है, विलायक का द्रव्यमान 1000 गुणा कर देंगे 1000 से, और ये हमारी मोललता निकल के आई है 4। ठीक है, तो देखिए बच्चों आज हमने जो प्रश्न किए आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, और अब जो बाकी प्रश्न हैं उनके बारे में हम हमारे अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। ठीक है, धन्यवाद।